हलो इस्टेंट डेसे अनन्थ शेखावसेस्ट एड़ेवलकम यौल और गेट अड़र 247 अब अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सेशन में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरू करने और अगर सेशन को लाइक नहीं किया तो सेशन आज इस सेशन में भी हम कुछ ट्रांसमिशन लाइन के क्वेश्चन्स प्रैक्टिस करने वाले हैं जहां पर लोगों को प्रॉब्लम्स फील होती है तो यह सारी चीजें जो है यह फीचर जो है आपके लिए रिक्वार्मेंट हो जाती है तो अड़ा 24-7 की तरफ से यह सारी जो रिक्वार्मेंट से आप इनको बिल्कुल फुल्फिल कर सकते हैं बिल्कुल बिना किसी कॉस्ट के फ्रीली अड़ा 24-7 की प्ले स्टोर पर एप जो है अगर आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे तो यह सारे से आपको बिल्कुल फ्रीली मिल जाएंगे तो अड़ा 24-7 की यह ओफिशल एप प्ले स्टोर पर जाकर के इंस्टॉल कर सकते हैं या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा वहां से वीडियो इसको अड़ा 24-7 की एपको इंस्टॉ लाएब भी कर लें क्योंकि यहां पर गेट 23-24 के लिए जो कंटेंट्स है बिल्कुल फ्रीली यहां पर सेशन आते रहतने हैं लाएक यहां पर अभी चेलेंजिंग कोस्टन का सेशन चलता है जो 23 के स्टुडेंट्स है उन लोग के प्रपरेशन को पॉलिश आउट करने के लिए लॉंग आर मेराथन सेशन चलने उनके डिफरेंट सब्जेक्ट्स के उनके कॉमन सब्जेक्ट लाएग इंजे मैतमेटिक्स के और इसके अलावा जो गेट 24 के लिए अपनी प्रपरेशन स्टार्ट कर चुके उन लोग के लिए गेट 24 के बिल्कुल जीरो लेवल से ब रहने वाले उनको मैं एक बार आपको व्यू करा देता हूं कि हाँ यह वाले कोस्टिंस के बारे में बात करने वाले जिन कोस्टिंस में जनरली लोगों को प्रॉब्लम भी फील होती हैं हमारा में मकसद जो है यहाँ पर उनी कोस्टिंस को डिसकस करना है मैं यह मान तो यह रहा हूं कि आप एलेक्ट्र मेंटेव फिल्ट हरी में ट्रांस्मेशन लाइन के बारे में जानते हैं और लड़ी समझे हूं है बट हां इन कोस्टिंस में अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो इन सेशन के साथ इन कोस्टिंस को आप कवर कर सकते हैं आपर लाइक इससे वाला कोस्टिंट जो था वो बैसिक पैरामीटर सौफ प्राइमरी पैरामीटर सौफ ट्रांस्मिशन लाइन से रिलेटेड था यहां पर अगर बात करें तो यह प्रॉब्लम फिल रहे हो इसलिए मैं आपर इसको पिक किया है यह वाले क्वेशन में भी एक यहां पर एक पर parameter τα मचाब ligu नहीं होती है अगर तो हैS вопросन को अच्टेम्ट करने में प्राप्वलम हो सकती आपको तो यह कुछ को स्पराज पर आज के सेशन में कवर करने वाले हैं चले तो सबसे पहले सबसे फष्ट कोस्ट के बारे में बात करते हैं तो ये चारों questions जो हैं आज के session में लार्स तक बने रही है का इन सारे questions को हम discuss करने वाले हैं बिलकुल deep में जाकर के समझने वाले हैं अगर कोई भी problem हो तो यह problem यहां पर आपकी overcome हो जाएगी इन questions से related चले तो question है जो यहां पर comment किया हुआ है यहां पर जो question में बोला हुआ है इसके बारे में हमें diagram भी इसके support में बता रखाया अगर इसको समझने में problem हो diagram की तरफ नजर मारते हैं वापस से एक बारा करें समझें तो क्या बोला हुआ है यहां पर हमें यहां पर बताया हुआ हमें a lossless transmission line consists of a trace of width w यहां पर यह दिख रहा है यह width w का यह एक transmission line है microstrip line में दो conductor parallel में होते हैं तो यह तो एक नजर आ रहा है दूसरे conductor के बारे में बोला हुआ है it is drawn over practically infinite ground plane यह practically infinite ground plane मतलब इसकी कोई end up नहीं है कोई और छोड़ नहीं है iNfinite income plane और ground is also a conductor तो हम कह सकते हैं जैसे माइक्रोष्ट्रेप्लाइन में दो कंड़क्टर होते हैं तो एक कंड़क्टर तहीं हो गया जिसकी विट्स डबली और एक अच्छा आगे बोला हुआ है कि ये दौनों के बीच में जो सेपरेशन है वो टी का डिस्टेंस है से और बीच का जो मैट्रेल उसके बारे में बुलाओ है इससे जो मैटेरियल जिसे सैपरेट हो रहा है उसकी रिलेटिव पर मिट्विटी जो एपसाल ना रहा है वो ग्रेटर देन मने मतलब यह अब आगे बोला दे इंडक्टेंड पर यूदेर यहां पर यूदेर लैंट के लिए हैं इनडक्टेंज आप यहां पर यूद लेंग्ग के लिए है इंडक्टों जो है एक तो यह है उसके बाद secondary parameters होते हैं उन secondary parameters में होता है गामा गामा के दो पार्ट होते हैं एलफ और बीटा तो कई बार कोई लोग ऐसे बोल देते हैं एलफ और बीटा secondary parameter है एक तो गामा हो गया और एक characteristic impedance जैड नॉट और एक phase velocity वी ठीक है यह चानों से यह तीनों secondary parameters उतने हैं उन में से जैड नॉट जिसको हम जैड नॉट मींस characteristic impedance बोलते हैं उसके बारे में बुला हुआ है कि characteristic impedance transmission line का जो माइक्रिश्ट्रिप लाइन है इसका जैड नॉट है और इसका जो inductance है per unit length है वो एल है which one of the following inequalities is always satisfy कौन सी inequality जो होगी that will be always satisfied ऐसा हमसे पूछा है इन में से अगर हम inequalities पर जो satisfy करने की बात कर रहा है अगर हम देखें तो जैड नॉट को relate करने का बात कर रहा हूँ किस चीज़ को इंप्डेंस के बारें बात कर रहा है कि यह जो options हैं इन में किस से lesser होगा greater होगा ऐसा करके बोला इक्वल नहीं lesser greater इसलिए inequality बोला है यहां पर equation ना बोल करके इसको बोलेगा inequality कि inequality में जो यह जैड नॉट आने वाला है यह इस value से लैस आने वाला है ग्रेटर आने वाला ऐसे करके यह options हमें दे रखें अब जैड नॉट क्या होता है वह हमारे mind में हो अगर तभी हम जैड नॉट इस parameter से जो भी हमें यहां पर दियो है right hand side में उससे lesser है greater है वह सोच सकते हैं तो हमें characteristic impedance के बारे में knowledge होनी चाहिए हमें यहां पर lossless transmission line किसी भी तरह क्यों चाहिए माइक्रोश्ट्रोप हो या कोई साभी हो हमें lossless transmission line के लिए characteristic impedance जैड नॉट क्या होता है उसका formula पता होना चाहिए जो कि मुझे लगता है कि हर एक aspirant को जिसने electromagnetic field theory में transmission line पढ़ा है उनको पता होना चाहिए अच्छा जो general formula होता है जैड नॉट का वो तो यह होता है जैड नॉट एक्वाल टू रूट आफ आर प्लस जे ओमेगा एल वाई जी प्लस जे ओमेगा सी यह तो होता है जनरल फार्बुला यह तो जनरल ट्रांसमेशन लाइन के लिए लेकर अगर मुह ट्रांसमेशन लैन लॉस्टला यह तो हजा तो फिर उस केस में यह पर यह बन के आ जाता है रूट अल बैसी यहा या रूट आर भाई जी 감사합니다 के लिए लूट आइल उसक एल्सकी लाइन के लिए हो root l by c तो क्योंकि हमें बोला है question में कि transmission line lossless है इसलिए हम बोल सकते हैं characteristic impedance z naught क्या होगा root l by c होगा तो यहां पर z naught जो characteristic impedance होगा जिसकी inequality की बात कर रहा है अगर मैं अपने तरीके से अपने अपने से अगर calculate करने लगो तो z naught मैं बोलूंगा z naught will be what z naught will be what root l by c k exactly equal ना lesser ना greater हाला कि अब वो इन में से किसके less होगा greater होगा वो हमें समझना पड़ेगा but root l by c से related होगा अब देखो options में l तो नज़र आ रहा है root l तो नज़र आ रहा है बाकी जो terms है वो c से कैसे related है अगर बाकी जो यह option में terms नज़र आ रही है यह c ही हुआ l के साथ में जो multiple मेरा जो मैंने red कला में bracket से different किया है अगर वो c ही हुआ तब तो equal बोलना चाहिए वो c नहीं हुआ होगा c की बज़ए कुछ और हुआ होगा हमें c से relationship अगर उसका समझ में आ जाए तो यह जो जैड़ नॉट होगा इस result से कितना greater होगा है lesser होगा यह समझते हैं हम option की बात कर सकते हैं कौन सा option correct होगा ठीक है तो अब हमें c के बात करनी है हमें micro strip line के capacitance की बात करनी है अब यहां पर आ जाता है जो हमारे primary parameters हैं तीनों तरह की transmission line के rlg और c उनके formula हमें याद रहना जरूरी होगा तब ही हम यह apply कर सकते हैं तो याद कैसे रखते हैं मैं class में बताता हूं 12 formula आगर वो tricks आपको पता हैं तो बारह के बारह formula जब जरूरत पढ़ेगी आपके mind से निकल करके आते हैं तो आपने भी classes में पढ़े होंगे सबको पता होगा जो capacitance होता है या पर साथ में जो जो पैरामीटर चल रहा होता है जैसे हमारी को एक्सल के लिए चल रहा होता है एलन भी बाइए जैसे हमारी transmission के लिए होता है कॉस हाई पर इंवर्स डी बाइट हुए ऐसे यहां पर यह चलता है डी बाइडवलू ठीक है यह डबलू बाइड और एपसालन का मतलब हो गया हमारा जो बीच में माइक्रिश्ट्रिप लाइन के जो दौनों प्लेट्स हैं उनके बीच में जो मैटरल फिल्ड है उसका पर मिट्वी और यह के एपसेटेंज जो है ऑमेगा ऑपसालन度 डबलू बाइड वीड़ी जो लगत ट्यंट यहां पर ल की जो बात करेंगे आसी ऑन में मैं चाहबाए आ जो प्ले जो ट्रांस्मिशन लाइन होती है उन्हुन ट्रांस्म ड्राइमर्थे रीड ञाका जातना होते हैं यह पर यूनिट लेंग्धे लिए क्योंने लिया क्या बहुत तो यह बहुत और यूनिट लेंग तो तो अगर मैं इसको put करने लगूं तो यहाँ पर जो parallel plate line होगी उसकी दौनों plates जो है न्यौन plates के बीच की जो distance है इन दौनल plates के बीच का जो separation है वो तो है d और जो plate की यह जो size है जो width है वो है w बीच में जो metal field है उसका epsilon is equal to epsilon यह प्रमिटिविटी उसका तो यह वैल्यू सब्स्ट्टूट करके मैं सी को फाइंड कर सकता हूं और फिर मुझे थोड़ा सा अंदाजा लग रहा है कि सी को जब मैं पुट कर रहा हूंगा एप्सवाट इंटू एपसल एनार की फॉर्म में दिख रहा होगा ना ऐसा बोलों टो हो तब मनें स्की बात करूंगा यहां पर यह डिस्टैंस है सेपरेशन ज्या दो प्लेट के बीचमें एक प्लेट था दूसरी प्लेट ही नहीं mache त्लag नार्ज या इमेज करंट जब भी कभी कोई perfect conductive material हो परफेक्ट कंड़क्टर oh उस परफेक्ट कंड़क्टर के आब आव में एक सैड में कोई charge हो पॉजिटिव चार्ज हो अगर नेगेटिव भी हो सकता है तो इस पॉजिटिव चार्ज के वह जैसे जो इलेक्ट्रिक फिल्ड हो गाँ अस लेक्रिक फिल्ड से इस पर्फेक्ट कंडंड़क्टर के इससरस Tips पर नेगंडियुज्ड साज उस नेगटिव इिए यूज़ तब हैम बोलते हैं अगंत में वूहर हो यहाँ पर इस अधार हो तो इसी का एक concept of image current से जितनी ये उपर है उतनी नीचे होगा और ये उपर height बढ़ती जा रही है तो ये नीचे depth बढ़ती जाएगी एक current ऐसा हो जाता है यहाँ पर current जा रहा होगा तो यहाँ पर इमेजनरी पूल टाइप से इमेजनरी current हो गया यहाँ पर भी कुछ ऐसा हो रहा होगा कि ऐसा नहीं अभी हमारे पास ऐसा होता है तुम सीपूट करते सीदे सीदे बल्कि क्या है यहाँ पर यहाँ पर एक perfect conductor है infinite का और उसके उपर एक W width की यह मैं ऐसे समझाने क यहाँ पर एक्ट्वल निया है इमेज है क्योंकि भाई जब यह ट्रांसमेशन में ले रहोंगे तो इसमें करेंट फ्लो रहोगा ना तो जब करेंट फ्लो होता है तो उसका concept of image करेंट से के मेंज करेंट आ जाए गया पर तो आप कह सकते हैं एक एक्ट्वल करेंट फ्लोइ जो ऊपर वाला पार्ट है यह फिल्ड डाइलेक्ट्रिक से एपसलोट इंट एपसलन आर करके नीचे नहीं है ऐसा तो नीचे नहीं है का मतलब यहाँ पर इसके उपर उपर है इसके नीचे थोड़ी है तो हम कह सकते हैं इसके जो image बन रहोगा है यहाँ यहाँ पर कंड़क उपर जयालाग मेंटेरील है यहां एक मेट्राइल जिसका ईपसलनागते वनन है तो है यहाँ पर एक कंपोजेट कैपसिटर का केस बन गया इसका टोटल कैपसंटरंस अगर हम फाइन करें तो फूट कर सकते हैं जैन नॉटत Раз्हें यह केंपउजेट कैपस्टर नीचे यहा रेजल्टिंग जो कैपेस्टर इंस होगा सिकुलन्ट यह जह लाएगा सीवन और सीटु का सीरीज कॉमभिनेट्ट प्लस कैपेस्टर में सीरीज कॉमिनेशन में जो । OUT हो हो रहिंड रिजिस्टर्स के पैरल कॉम्भिनेशन वाल़ दी की जागए पियाना इसमें बीड़िया डाबलु ऑनाओ डाबलु भिणा मैं ऑ जो यह बनना वNT आपसलान आरल की वेल्यीर वन हों करके एपसलाटो बनेगा अगर मैं को यहां पर तो सी वन भी गुतिंप सी डॉय जब इन दोनों का parallel combination स्वारी सीरीज combination में expression जरे फॉलोवर है जैसे resistors स्के parallel combination वाला follower होता है होता है जैसा कुछ वैसा है और जब रेश्टार का parallel combination होता है तो resultant equivalent जो आता है वो डोनों में से जो भी कम हुता है उससे भी सेट और सीटु में से सूरी कौन लेस है सीटू से क्माने वाला और सीटू सीवन से लेस है तर छो बड़ा है से उस से तो उस से सो गए तो चूब और अगर मैं Z जैड नॉट एक्वाल टो सही बोलूं तो जैड नॉट एक्वाल टो मुझे बोलना चाहिए रूट L by C equivalent अगर सही से बात करें तो हम C equivalent बोलना चाहिए लेकिन कर सी कुलेंट के जगे मैं सीवन सब्स्ट्टूट कर दूए अप्सवन अप्शन को देख रहे हैं अगर तो एल के साथ यह तो खेर गलत अप्सवन डबलू बाइटी बनते हो नज़र आ रहा है एक्शन में आना चाहिए था सी कुलेंट लेकिन अगर मैं सी कुलेंट की ज propaganda यहाँ पे सीवन पुट कर दे रहा रहा हूं सी वन एफशान Свण डबलू बाइटी सीवन पुट कर दे रहा हूं मेंस जो एक्शन वैलियू होने चीए उससे गटा के वैलू उससे lesser value substitute किया है तो result जो बनेगा वो इससे बढ़ करके आ जाएगा means L by C1 की जो value होगी वो root L by C equivalent से क्योंकि ये कम है जादा होगी means ये जैड नोट है ये actual जैड नोट वा जैड नोट इसका मतलब लैसर होना चेक इससे root L by C1 और C1 का मतलब ये जैड नोट का वैलू है वो एल टी बाई एपस्वाट एपस्वाट से कम होना चाहिए क्योंकि actual जैड नोट है वो root L by C equivalent है आगर C equivalent की जिए हम C1 substitute कर रहे है means हम value को घटा रहे है तो divide में value घट रहे होगी इन्टू टी बाई एपस्वाट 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 डबलू तो इसलिए भी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा अगर इसमें कोई डाउट हो किसी को तो बताएंगे फिर हम next questions पर स्विच करने वाले सेशन के स्टार्टिंग में मैंने बताया कौन-कौन से questions के बारे में हम बात करने वाले तो आप लास्ट तक बने रही है का वीडियो में अगले questions के solutions को समझना है तो यहां पर इस question के कमेंट करके चले next question की बात करते हैं यह ट्रांजेंट एलाइस एनलाइस से रिलेटर question है और यह question भी अच्छा question है इसको भी समझने में लोगों को problem आ जाती है कि बार तो इस लिए इस question के बारे में भी बात कर लिए जाए एक 200 meter long transmission line having parameters shown in figure is terminated into a load RL एक 200 meter की transmission line है figure में खुद बोला है उसने कि देख लो चलो figure में नहीं समझ में आरे मेरे बात हैं तो figure में और उसके parameter shown है उन parameters को देखके R note R note का मतलब आप समझ जा रहे होंगे characteristic impedance क्योंकि pure realistically उसने आर नाम दे दिए वैसे तो जैड़ नॉट बोलना चीए था तो यह characteristic impedance है जैसे जैड़ नॉट होता है अच्छा यहां पर जो material है जो इस में transmission line के construction में युद में लिया गया होगा उसका जो एपसालन आ रहे है यह फिकर में थोड़ा सा दिखने में कम देख रहा होगा समझ में नहीं आ रहा हो तो यह एपसालन आर दिया होए मिस रिलेटिव परमेटिव दिए उसकी टूपाइंट टूपाइट एक डाइलेक्ट्रिक से फिल्ड़ टूपाइट परमेटिविट यह और लोड रल से टर्मिनेटर एक क्वेस्टन में अभी तक है आप बोला जो उसको देखके भी समझ माया आग और स्विच को टेक्वल टूपाइट पर क्लोज किया जा रहा है ऐसा बूला है अब इस सर्किट का इन्पूट ऑफ दा लाइन इंपूट का मतले यहां पर जो रैस्पॉंस होगा वह में शो किया हुआ है अगले फिगर में उस रैस्पॉंस को देखकर के क्या समझ में आ र ड्र इक्रो सेकिंडimi लॉट कर लाइच है कहां पर है नियुक्त यहां पर हम जानते हैं जब भी ट्रांस्मिशन एम बात करते हैं तो पोजिशन के साथ यह टाइम के साथ बिल्टे जोट करन्ट वेरी कर रहा होता जब भी हम वेव का बात करेंगे तो विदि रैस्पेक्त म space coordinate and time variation होने चाहिए तो यह पर space coordinate वह होता है जिस data कर रहे हो तो यह Z है क्योंकि उसने Z equal to 123 ऐसे कर तो यहां पर L बोला है मतल़ total length L है तो यह Z है यह Z की value 0 और time T के साथ मतल़ आप कह सब्सक्क्राइब उसने बोला होगे था कि Z equal to 0 पर बात करने जैड तो फिक्स करदें में यहाँ पर time के साथ जो voltage variation होगा उसको show कर रखा है हमें इस point पर time के साथ जो voltage variation है उसको show किया हुआ हमें हमसे ये value of RL पूछा है ohms में ये जो load resistance यहाँ पर put किया हुआ है इसका value पूछा है हमसे ohms में चलिए आप लोग बताएंगे क्या ये question आपको आता है समझ में आता है आप कर सकते हैं क्या अगर कर सकते हैं तो मैं थोड़ा वेट करूं आपके response का वरना discuss करते हैं थोड़ा सा YouTube पर उतना interaction नहीं पाता है उतना interactive नहीं रह पाता है तो थोड़ा सा delay के साथ चलता है अगर आप कर पा रहे हूं तो आप comment section में जरूर बताएंगे कि हाँ वेट करिए अभी थोड़ा सा हम भी अपनी तरफ से try करें नहीं तो discuss करते हैं इस टाइप क्या question जो है transient analysis related question है चलिए देखना समझना यहां पर जो voltage होगा यहां जो voltage होगा वो सबसे पहले time t equal to 0 पर क्या होगा 100 वो हमें figure में भी show क्या हुआ है हम खुद से भी समझ सकते हैं जब time t equal to 0 की बात करेंगे तो उस time पर switch just on हुआ है यहां source से निकलने वाली voltage वेव जो है वो just यहां पर होंगी load पर नहीं पहुंचेंगी load अगर matched है तब तो वहां से कोई reflection होता ही नहीं कोई reflected wave होगी नहीं अगर load matched नहीं भी है RL और R0 सेम नहीं भी है तब भी वहां से कोई reflection नहीं होने वाला इस time पर क्योंकि वह वहां पहुंची ही नहीं होगी वेव जब तक load पर पहुंची ही नहीं है तो reflection नहीं होने वाला reflection नहीं हो नहीं मतलब कोई no reflection के साथ हो no reflection means perfect matching perfect matched feel actual में यह perfect matched RL और R0 different हो सकते हैं हमें पता ही नहीं यह RL का value बट जब तक कोई wave reflect होते हैं नहीं आ रही होगी तो no reflection आ रहा होगा no reflection means perfect matching की तरह बहुँग होगा और perfect matched की तरह जब यह वह रहा होगा तो input पर जो impedance होगा तो वो input impedance क्या होगा that will be equal to characteristic impedance of the transmission तो यहां पर हम कह सकते हैं at t equal to 0 behavior जो हो रहा हो वो कुछ ऐसा हो रहा होगा 150 ohm का तो internal impedance है source का ठीक है और यहां पर जो input पर impedance feel रहा होगा वो जैड नॉट के equal हो जाएगा means 50 के quality feel हो रहा होगा यह 400 तो यहां जो voltage आने वाला है इस पर वह इस input पर यह ना वह voltage हम voltage division formula से कह सकते हैं that will be V at 0 बोलना हूं मैं और time 0 पर एसलिए V at 0 कॉमा यह है Z equal to जहां पर बोलना और यह जिस time पर बोलना हूं यह हो जाएगा voltage division formula से 400 multiply by 50 divided by 400 प्लस 150 means 200 यहां से solve करके आ रहा है 100 वोल्ट मैं बोलना हूं 100 वोल्ट और उसने भी बोला हूं 100 वोल्ट तो मतलब मैं सही दा action में चलना हूं कि हाँ यह वाला voltage इसका मालओ Z equal to 0 पर time 0 पर voltage है time 0 पर voltage है अब यह इतना ही रहेगा जब तक कोई reflection ना हो जब reflected वे होगी वह यहां से reflect होगी आच्छा जो वेव यह 100 वोल्ट के 100 वोल्ट की स्ट्रेंथ की वेव जब आगे बढ़ रही होगी हमें transmission line में बोला हूआ lossless है नहीं भी बोला हूआ है तो क्योंकि करेक्ट्रिस्टिक इंप्रेंस प्योर रियल नजर आ रहा है तो हमें समय में आ जाने चे transmission lossless है तो यहां पर 100 वोल्ट की स्ट्रेंथ का voltage वेव जो है वह यहां तक पहुंसते पहुंसते 100 वोल्ट का ही रहेगा इंसिदेंट वोल्ट के सेम फेज में होई तब यह दो करने माइनस बढ़ जाएगा और और मैंश हो जाएगा थैना तरी वेव है यहां से ज्यों ज चात्व है यह जब वह तक बहुंच जाएगी जब यह यह पहुंच जाएगी तो वोल्टेज जो इस जगे पर voltage है वो 100 प्लस reflected हो जाएगा लेकिन वो होगा यहाँ पर हमें जो figure में शो किया हुआ है वो शो किया हुआ है z equal to zero पर यहाँ पर input पर question में बोला हुआ भी है और figure में show भी क्या हुआ है में यहाँ पर यह at zero शो किया हुआ वोल्टेज जो है इसलिए यह नहीं समझ लेना है कि उस 100 वोल्ट में reflected को एड़ हो करके यह 100 से ऐसा कुछ हुआ है नहीं reflected जो एड़ हुआ है वो यहाँ पहुंचेगा और यहां पहुंचेगा जिस time पर उस time पर क्योंकि यहां तो पता नहीं reflection कितना हो रहा है लेकिन यहां क्लियर सी बात है यह 50 हो मैं और यहां से जो वेव ट्रवल करके आ रही है उसके लिए यह जो सोर्स होती है वह वापस से ट्रेवल करते हैं जा रही होती है जब सोर्स पर तो इंपिडेंस यो होगा वह इस वाले का इस वाली वेव को reflected लिए एज़ लोड करेगा और उसका इंपिडेंस इस ट्रांसमिशन लाइज से ट्रेवल करते हैं उसके इक्वल नहीं हुआ तो वहां पर यह यहां पर पहुंच रही है वो दस हंड्रेड में जो एड़ पो रही है वो यह उने के साथ तो यह पर रिफलेक्टेड में दो पार्ट एड़ होए होंगे उसके बाद यह चेंज होगा अभी मैं एक्जामपल में समझाने के लिए दस बच के पांच मनद दस मनट की बा यहां से फॉरवा ट्रेवलिंग वेव जब चली होगी उसके बाद लोड पर पहुंचने के बाद रिफलेक्ट होते हैं वापस यहां पर पहुंच गयोगी उस टाइम से पहले तक यहां पहुंच गया है अब हम वो चैक भी कर सकते हैं चाहें तो अगर विश्वास नहीं इ यहां से इस पर विश्वास ने कि टू-maikro-second क्या तो यह time को मैं चैक भी कर सकता है調ेक्स का सकता है कैशे क्या मैं बोल सकता हूं यह timesworks होगा जो मैं अपनी तरफ से घ्लकुलेट कर रहा हूं तो सबाद में देखेंगे मैं अपनी तरफ से एलकुलीट करने यह time मुले यह होती है न nesse yeah में से रूट मीकुछ कमेंट नहीं कि वन होता है कभी किसी Een के बारे में कुछ कमेंट में किवन होता है दकाल चाहाए वह ट्रांसमेशन का प्रोपेएशन का अं मानकेटा नोन मेगनेटिक में थे रखेंयो यह डे Kakे सकते हो Refiner में root of 2.25, 2.25 का root बनेगा 1.5, यह divide कर देना है, means 3 into 10 raise to power 8, divide by 1.5, means 2 into 10 raise to power 8 meter per second, यहां इस transmission line में जो velocity of wave होगी, जो phase velocity होगी, that will be 2 into 10 raise to power 8 meter per second, और उस velocity के साथ 200 meter plus 200 meter travel करने में, जो time लगने वाला है, that will be 2 into 200 meter, total 400 meter होगे न, divide by this speed, या this velocity, 2 into 10 raise to power 8, आप इसको अगर solve करेंगे, तो हो जाएगा, 400 by 2 means 200 by 2, means 2 into 10 raise to power minus 6, means 2 microsecond, तो इसका मला 2 microsecond, वो time instant होगा, जब wave यहां time T equal to 0 से निकलने के बाद, 2 microsecond में वापस यहां पर आचुके होगी, और जब वापस यहां पर आचुके होगी, तो इस 100 volt में जो आई हुई wave है reflected होके, वो plus उसी पर यह reflection भी होगा, डोनों को मिला के total होगा 62.5, तो क्या मैं इस figure से ऐसा बोल सकता हूँ, क्या कि यह 62.5 value क्या आई होगी, यह 62.5 value आई होगी, 100 में add हुआ होगा, एक तो वो part जो यहां से reflect हुआ है, वो part जो यहां से reflect हुआ ह हो, वो क्या होगा, 100 incident हुआ, reflection coefficient हुआ, reflection coefficient होता है, गामा, वो होता है, reflected by incident, तो हम कह सकते है, reflected part कितना हुआ होगा, incident multiply by reflection coefficient, तो यहां से incident भी 100 की, multiply by reflection, कौफिशन कर दो, मैं गामा बोलके चलना हूँ, असे reflek्शन कोफिशन को, multiply by 100 incident, यह वाला पार्ट के वल मेंने यह वाला भी होगा यहां से रिफलेट क्या होगा यहां का रिफलेक्शन कोफिशेंट तो कैल्कुलेट कर सकते हम ZL की तरह कर रहा होगा 150 तो इस जगह पर जो रिफलेक्शन कोफिशेंट उसको गामा टू बोलना हो मैं that will be that will be 150-50 by 150 plus 50 means 100 sorry plus 50 150 plus 50 means 200 तो जाएगा 100 by 200 means half 150-50 100 means half half of this जो रिफलेक्ट हो क्या रहा है वो कौन सा यह blue color में जो लिखा हुआ है उसका हाफ यहां से reflect होगा हाफ तो यह चूस लेगा हाफ तो यह absorb कर लेगा reflection कोफिशेंट की value half है half part reflect होगा किसका यह blue वाला पार्ट इंसिडेंट वह इसका हाफ में से बोल दो कि हाफ ऑफ अंड्रेड गामा is equal to 62.5 यहां से गामा आ सकता है और गामा गया तो आरल निकल जाएगा कैसे यह जाएगा टोटल हो गया 50 150 150 ऑगामा is equal to 62.5-100 करेंगे 62.5-100 कि तो जाएगा यह हो गया 37.5-37.5 माइनस ओफ 37.5 मिस गामा गामा equal to होगा आरल माइनस आर नोट आर नोट का वेलू तो पता है 50 divided by आर एल प्लस 50 is equal to minus 37.5 divided by 150 यहां से अब हम आरल का वेलू find कर सकते हैं cross multiply करके solve कर सकते हैं आरल का resulting value जो आएगा that will be load resistance देखो जिन लोग ने transient analysis नहीं पढ़ा है उनको यह चीज़े समझने में दिक्कत हो सकती है कि यह कैसे incident reflected voltage time के साथ कैसे change हो रहा है यह कैसे बन रहा है लेकिन जिन लोग ने transient analysis पढ़ा होगा उनके लिए question इतना challenging नहीं है इतना challenging नहीं है कि मैं बोलूँ कि यह challenging question और फिर मैं discussion की बात करों अब इसको हम cross multiply करके solve कर सकते हैं यह मैंने 1500 क्यों लिख दिया 150 होगा न डिवाइड बाई 150 ठीक है और यह हो जाएगा अगर मैं बात करूं 37.5 का डबल होता है 75 तो यह 141 by 4 माइनस 1 by 4 क्या सकते आप इसको सीदे-सीदे इससे यह बात तो क्लियर जाते है कि आरल जो विटी से कम होना चीए तभी नगेट अब क्रॉस मल्टिप्लाइ करके हम solve कर सकते आरल का वेलिवाइड कर सकते तो जाएगा 4RL माइनस और प्लस हो जाएगा 200 solve करेंगा तो जाएगा 4RL माइनस माइनस प्लस हो गया 250 का पूर मल्टिपल किया मैंने माइनस को इदर यूज में लिया इस वाले माइन बट फिर एक माइनस तो माइनस आरल के साथ भी लेंच माइनस को चलिए उदर रेंदे देते तो इसको माइनस 200 ही बोलेंगे 4RL माइनस 200 equal to minus RL minus 50 minus RL minus 50 तो यहाँ पर हो जाएगा 5RL equal to 150 so RL will be equal to what 150 by 5 means 30 ohm 30 ohm इसका अंसर हो जाएगा 30 ohm इस question का अंसर बन रहा है यह question में problem अगर आपको थी I hope clear हुआ होगा question अगर अभी भी कोई problem है तो आप यहाँ पर बता सकते हैं अभी कोई चीज समझने में problem हुई अगर इस question में तो आप बता सकते मैं repeat करूंगा बिल्कुल यह दो question जो starting वाले दो questions थे थोड़े अच्छे questions थे हालाएं कि अगले questions जो हैं बाकि उनमें भी थोड़ा सा कुछ तो challenges है उनके बारे में भी बात करेंगे चलिए इन में कोई डाउट तो नहीं होगा यह क्लियर हो रहा है ना सब लोग को नेक्स्ट कोश्चन की बात कर लेते हैं दा इन्पूट इंपिडेंस ओफ ए लेम्डा बाई एट सेक्शन ओफ ए लॉसलेश इन्पूट इंपिडेंस के बारे में वैली तो नहीं बोली बट यह बोला है रियल है तो आर का क्या वेल हो गए हमसे पूचा है इन्पूट इंपिडेंस का जो जनरल फॉर्मुला होता है उसके बारे में बात करें हैं करें input impedance का जो general formula होता है z in आगर general बात करें तो होता है z not z l plus j z not 10 beta l अब beta l क्या हो जाएगा beta l हो जाएगा 2 pi by lambda into length लेंग्थ हमें दे रखे है lambda by 8 तो हो जाएगा pi by 4 और 10 pi by 4 की value होता है 1 तो इसलिए मैं 10 pi by 4 नहीं लिख रहा फिर यहां पर 1 हो गए by नीचे होता है z not plus j z l 10 beta l 10 pi by 4 means 1 यह जो value है यह input impedance है इस में से कुछ चीज़ें हमें पता है like z not पता है हमें like z l में से r unknown है लेकिन x की value given है 30 plus j 50 by z not given है 50 plus j r unknown है लेकिन x पता है यह आएगा हमारे साब से input impedance but इसने बोलए कि यह कैसा है value नहीं बताए बट यह बोला है here pure real है आगर बोल दिये यह al tout value नहीं है value नहीं है वैलू नहीं है तो कैसे find करें भी हमार इस equation में और र unknown है और ढून है और धर में भी जो चीज़ हो व Merci तो and known है फिर कैसे find करें यह complex value आएगी लेकिन यह प्योर रियलेस का मैं लो complex value का जो imaginary part आना चाहिए that should be zero real part क्या होगा नहीं पता बट यह unknown है बट यह known हो गया ना इसमें की imaginary part इसमें 0 आ रहा होगा तो इसका imaginary part को 0 के equate कर देंगे unknown का value आ जाएगा इस unknown का value find कर सकते हैं क्या हो जाएगा आपर imaginary part अगर आप इसका calculate करोगे यह हो गया माइनस 30 हो जाएगा ने 50 माइनस 30 मींस 20 तो डिवाइड मैं रहा है 20 plus j of r आगर मैं इसका imaginary part find करना चाहूं तो rationalization करके resultant imaginary part बनेगा ना तो 20 plus j of r से rationalize करने के लिए 20 माइनस j of r से उपर नीचे multiply कर देते हैं किसको multiply करना है यहां पर overall देखें तो r plus j 80 बन क्या रहा है और यह pure real है यहां से समझ में आ रहा है यह pure real है इसका मतलब imaginary part should be 0 imaginary part कैसा आएगा एक तो इंदोना के multiple से आएगा एक इंदोना के आने वाला है यह माइनस आने वाला है ना माइनस आर स्कॉयर माइनस आर स्कॉयर इसमें से जे कॉमन आउट ले लिए मैंने 50 भी होगा अलांकि लेकिन अब जीरो के क्वेट ही करने तो जे को भी हटा यह जीरो में गया और एक कॉल टू जीरो आर स्कॉयर शुडबी कॉल टू वाट सिस्टीन हंड़ सो आर शुडबी वाट फॉर्टियों खतम देखने में हो सकता है क्वेश्चन टफ लगाओ लेकिन एक्च्वल में बात की तो ऐस समझ में आया मुझे पता है आप मगन होकर के समझ रहे हो चीओं को और इसमें प्रॉब्लम से रही होंगे कॉस्टन में तब ही लाइव में आकर के इनको देख रहे हो आप लोग के फ्रेंड सर्कल में जो लोग हो उनके साथ भी शेयर केजिएगा सेशन को क्योंकि हम यहां आगया है आपका गेट 23 की प्रिपरेशन में तो उन कॉस्टन के बारे में बात करना जरूरी हो जाता है जहां पर चेलेंजेज आ रहे होंगे सब्जेक्स हो तो आपने पढ़ी लिया होगा कहीं से भी पढ़ाओ लेकिन फिर भी जो प्रॉब्लम से रहे हैं जो चेलेंजें कॉस्टन रहे हैं जहां पर चेलेंजेज फिल हो रहा है उनको हम डिसकस करते हैं तो आई यह इस तरह के सेशन सापके सामने आते रहें उसके लिए थोड़ा सा आपकी तरफ से हमें यह मोटिवेशन चेक यहां पर लाइफ सेशन में आप आकर करें और आपके फ्रेंड सरकल की बात कर लेते हैं यह वाले कॉस्टन में बात करें तो बस एक ही चीज जहां पर लोगों को प्रॉब्लम फील आती है यहां पर प्रॉब्लम फील जहां पर होती है वह यह आती है यह रिटर्न लॉस क्या होता है एक ही बस यह प्रॉब्लम फील होता है दर रिटर्न लॉस क्या होता है वो भी जानता है लेकिन रिटर्ण लॉस आगया तो भाई करें क्या आके जब रिटर्ण लॉस ही नहीं पता कि रहा है जब हम ट्रांस्मिशन लाइन की बात करते हैं जिसका कुछ characteristic impedance हो लेकिन जो load impedance हो वो जेड़ नौट के equal ना हो तो matching नहीं होती है matching नहीं होती है तो यहां से जो आने वाली voltage wave है या current wave है वो load पर आ करके कुछ reflect हो जाती है एगरियन है इस बात के साथ आप reflect हो जाती है अब हमारे हमने जो wave भेजी यहां पर let's suppose वो 10 watt power contained है उसमें अब उसमें से कुछ पार तो इसने अबसर्ब किया क्योंकि perfect matching नहीं ही तो कुछ पार्ट को रिटर ने कर दिया यहां से भेजा गया load को कितना power 10 watt let's suppose यह load है एक heater सर्दियों में यूज मिलेते हैं करें हम तो सोच करके बैठो हैं कि यहां 10 watt power हमने दे दिया तो उसे साफसे heating मिलनी ची अच्छी खासी बट इसने टूवर्ट पावर एब्जॉब की बाकि पावर 8 watt reflect कर दी तो है लिए हीटर तो हीटी नहीं कर रहा हीटी नहीं कर रहा कहां गई यह power तो हम बोलेंगे यह power return हो गई मतलब एक तरीके से लोड को ने मिली तो लोड के लिए तो वो लॉस वाना लोड का काम था लोड को पावर दी जाते इसको convert करना जो जो भी इसका operation कर जो जिस is the loss due to reflection at the load return loss is the loss due to reflection at the load return losses loss due to reflection at the load अब अगर यह समझ में आ रहा है reflection load पर जो reflection होता है इसको मतला हम क्या समझ सकते हैं यह 20 db दिया जो होगा वो क्या होगा वो एक तरीके से बता रहा होगा कि incident power का कितना हिस्सा लौट गया है उसकी वज़े से loss कितना फेक्टर हो रहा है अगर मैं बोलू कि यह और लॉस 50 पर सेंट है तो इसका मतलब मैं यह बोलना चारा हो कि incident power का 50 पर सेंट पावर रिफलेक्ट हो गया अगर इसी को पर सेंटेज की फॉर्म में बोलने के वजाए मैं बोलों कि यह पॉइंट फाइव है तो आप समझ जोंगे सपर तो यहां पर जो रिटर्न लॉस दिया हो amongst db में दिया हुआ है और वो रिटर्न लॉस का मतला पावर रिटर्न कितने होगी इंसिडेटेडमर का वो db में दिया हुआ है कितना दिवाए डीवी में 20 डीवी क्योंकि लॉस है इसलिए हम बोलेंगे माइनस 20 क्योंकि यह लॉस है इसका मतलब रिटार जो और कॉमन सेंस भी बोलता है कि जो रिफ्लेक्टेड पावर है रिटर्न पावर है वो इंसिडेंट से कुछ कम होगी तो यह वाला जो रहली होग अक्यालव सकते हैं कर सकते हैं सिंर्पल जो रहा होगा प्र बैप इंसीदेंट सारे क्तिन पावर कॉड़् फ्लेक्टेड पावर को डीवी में कामट सकते हैं प्र वालुआ söईगा सावसे सकतेम gods लॉक को आठाने के लिए 10 का पावर करना पड़ेगा तो 10 का पावर माइनस 2 means 0.01 ये बन क्या रहा है PR by PI क्या reflected by incident ही reflection coefficient होता है reflected part by incident party reflection coefficient होता है हमसे reflection coefficient पूछा है नहीं reflection coefficient जो होता है gamma जिसको हम represent करते हैं वह या तो voltage के हम बोलते हैं या current के लिए हम बोलते हैं और अगर मैं बात करूं तो ऐसे कह सकता हूं क्या PR जो होगा और PI जो होगा वो voltage के square से related होगा तो VR square by VI square means VR by VI square होगा मतलब यहां पे गामा नहीं बलकि गामा का square है 0.01 तो गामा क्या हो जाएगा 0.1 हो जाएगा अगर गामा का square 0.01 है तो गामा 0.1 हो जाएगा तो reflection coefficient की value हो जाएगी 0.1 means इस option को हम reset कर सकते हैं बाकि सारे options 0.1 के साथ ही हैं अब हमें दूसरी चीज़ पर ज्यान देना है क्या reflection coefficient VSWR इस गामा से related कैसे होता है यह सब को पता होगा यह तो सब को पता ही होगा यहां पर हम बाकि पार्ट की बात करें VSWR जो एस होता है वो गामा से ऐसे related होता है S equal to 1 plus more gamma by 1 minus more gamma यहां पर यह वाली value जो इसको substitute करके solve कर सकते हैं बाकि common sense से भी बिना calculation के से हो सकते हैं क्या कि जो SWR होता है SWR जो होता है वो minimum होता है one और maximum होता है infinite यह सब सब लोग जानते होंगे SWR की value one से infinite के बीच में हो सकती है one से कम नहीं हो सकती negative नहीं हो सकती यह होगी बाकि आप calculate करके value इस पूट करोगे ना तो भी यह आएगा मुझे विश्वास है पूरा 100 परसेंट अगर नहीं आता है तो मैं इनाम दोंगा आने वाला यह आने वाला बिना calculation के साथ आपके कमेंट कर सकते हो क्योंकि SWR की value greater than one होती है तो पहले ही मेरे मैंड में अगर यह चीज़ आ जाती तो मैं भी और सी को यह relationship पता है तो चैक कर लें one plus इसका magnitude करने तो पॉंट बनाएगा one plus point one means one point one divided by point nine one point two टू रहा है या one point two divided by point eight two two point four four हो रहा है क्या मुझे लगता है यह नहीं मैं चोगा कुछ भी नहीं पता तो भी इस question को तो नहीं चोड़ेंगे हम केवल यह relation भी पता है आपको तो आप चेक कर सकते हैं आपको यह और यह और यह दोना relationship पता है तो उनके साब से इनको reject कर चुक है फिर आप चेक कर चुक सकते हैं one plus point one by one minus point one यह हो रहा है कि नहीं हो रहा है अगर यह हो रहा है तो यह यह हो रहा है मुझे लगता है यह वाला नहीं बनेगा क्योंकि यह दुगना कैसे होगा यार सारी चीजें मुझे तो relation समझ में आता है यह नहीं बनने वाले आप चाहें तो क्रॉस चेक कर सकते हैं बाकि अगर solve करना है तो कैसे solve करना है उसके लिए यह return loss क्या होता है आई होप आप लोगको clear हुआ होगा यहां पर इस question में बस एक यह ही चैलेंजिंग पार था what is return loss जहां पर students की query जाती है questions बनकर क्या आता है जो doubt आता है वो यह ही आता है तो I hope यह questions जो है चारो questions से आपको सीखने को म ठीके से हमारा जो यूटूब वाले ट्रेंट्स उनके WhatsApp ग्रूप में आड़ हो सकते हैं आपके friends circle में कोई अगर वहां पर हो तो वहां पर आकर के WhatsApp ग्रूप में आकर करके अपने डाउट्स शेयर भी कर सकते हैं उनको नेक्स आने वाले सेशन में डिसकस करेंगे चले इसके बाद अगर हम बात करें जो गेट 24 के लिए प्रपेशन अपना स्टार्ट कर रहें तो यहीं पर इसी यूटूब चैनल पर signals and systems स्टार्ट हो चुका है signals and systems का जो क्लास होता है वो evening में 8.30 pm पर होता है तो यह क्लास अभी स्टार्ट ही हुआ है जीरो से बिल्कुल जो जीरो लेवल पर भी है वो लोग भी जाकर के इन classes को enjoy कर सकते हैं इन क्लासे में जाकर की सीख सकते हैं और signals and systems basic subject है EC वाल students के लिए भी electrical वाल students के लिए भी तो वह यहां पर जाकर के subject को सीख सकते हैं अभी केवल तीन सेशन सेशन आज 8.30 पीम पर है तो आप याद रखिए इस सेशन को भी जोइन करना है ठीक है अगर इसके अलावा बात करते हैं एक सेशन है 9.30 पीम पर आप इस सेशन को जाकर कर सकते हैं 9.30 पीम पर डेली क्लास होती है control systems की इसकी भी दो सेशन हुए है आज थार्ड सेशन है थार्ड लेक्चर है तो आप यहां पर आकर करके 9.30 पीम पर control system का यह जो सेशन है इसको अटेंड कर सकते हैं उसके अलावा जो 23 के लिए प्रपेशन कर रहे हैं लोग के लिए मैं बता सेशन का जो टाइमिंग रहेगा इसी यूटूब चैनल पर टू पीम टू पीम 11 पर रहेगा तो यहां पर आकर के आप अपने इन टॉपिक्स के रिवीजन कर सकते हो यहां पर शॉर्ट नोट बना सकते हो लाइब में कुछ कुछ कॉस्चन भी बीच में डिसकेशन में करता जो लोग डेडिकेटेड बैचेश जॉइन करना चाहते हैं गेट 24 के लिए तो बिना अपना टाइम खराब किये इन बैचेश को जॉइन कर सकते हैं यह केवल मैं मेकेनिकल और सारी इसी लेक्टर के लिए नहीं बता रहा हूं सभी ब्रांचेश के लिए तो गुरुकुल ब जाकर के देख सकते हैं 24 7 34 Day वेब साइट पर जाकर के देख सकते हैं यह सामने अनerson कर के बताएगल फीचर्स मतंब यहां पर गुगल पर जाकर कर अग्ड़ा 24-7 सर्च करेंगे तो आपको अड़ा 24-7 की ओफिशल वेबसाइट मिल जाएगी यहां पर जाकर कि आप देखेंगे तो औल कोर्स इसमें आप जाएंगे ऑल कोर्से में जाकर के क्लिक करेंगे गेट एंड इंगे एग्जामनेशन में ठीक है तो यह गेट एंड ए आपके अटेंट करना है और जो सेकेन्ड यर के स्टूडेंट में रिजिबल हो जाते हूं तो वह इस एन बैचेज को जूइन कर सकते हैं जो 24 में रुट 5 में आपका रहने वाले यहां पर इसकी वेलेड़ीटी रहने वाले पूरे 1.5 यर्स की 18 मन्स की तो जो सेकेन्ड वा रहेगा वो 1600 आर्स के आसपास का यहां पर लाइव कंटेंट रहेगा 1600 आर्स का वैलेडिटी आपको 18 मंथ स्कीम लेगी और भी जो फीचर से यहां पर इस बैच के वाप इसको वेबसाइट पर जा करके सर्च करके देख सकते हो अगर कोई इससे रिलेटेड कोई क्वेरी फिर आज सकते हैं अगर ऑफर से अप्लाइब करें तो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहोगा वाई 657 इस कोड को आपको एपलाई करेंगे अगर वाई 657 यह कोड अगर आप एपलाई करेंगे तो यहां पर आपका 17 परसेंट का उफ हो जाएगा कोड को याद रखना है यह कोड एपलाई करने के बाद यह आपको यहां पर ओफर प्राइस मिलेगा यह 17 परसेंट ओफर आपको मिल रहा है लेकिन अगर यही अड़ा 24-7 की वेबसाइट पर जाकर करके देखेंगे तो आप पर कैसे देखेंगे यही पर आपको कमेंट सेक्शन में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा अड़ा 24-7 का एप का उस पर क्लिक करके आप अड़ा 24-7 की एप इंस्ट्रोल करने बाद वहां देखेंगे तो यहाँ पर प्लस एक्स्ट्रा 1% और मिलेगा तो यह जो है और जदा अफोर्डेबल हो जाएगा तो आप यह जो बैचेज स्टार्ट हो रहा है 24 के लिए हमारे पास अच्छे से टाइम है बिना टाइम गवाए इन बैचेज को आप जोइन कर सकते हैं तो आपको यह सर्च कर लेना है यह बैचेज जो भी है तो जितना जल्दी हो सके यहाँ पर इनको जोइन करना है क्योंकि अभी आपके सेमिस्टर एक्जाम्स एंड अप होने वाले हो गए होगे होंगे तो आप इन बैचेज को जोइन करके अपनी प्रिपरेशन जो इसको अच्छे तरीके के साथ यहां पर पूरा टाइम मिल जाएगा आउन भी कर लेना सो देट जो भी आगे कोई आने वाले सेशन्स रहें उन सेशन्स का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे यह बाकि और भी जो बैचेज हैं जो 23 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो लोग के लिए सब्जेक्ट वाइस भी यहाँ पर आप प्रिपरेशन कर सकते चले तो मिलते हम नेक्स सेशन में आई होप आपने सेशन को एंजोई किया होगा अपने फ्रेंट्स लोग के साथ शेयर भी कीजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में तब तक लिए टेक क्या